Hello and welcome to AUTODIDACT IAS. Today's editorial topics are Lesson for India from the Taiwan standoff, a fresh opportunity. ये दो टॉपिक ही आज देख पा रहे हैं, बाकी एक दो टॉपिक और है उसको हम लोग, अ, बाद में देखेंगे, कभी और आता है आने दीजिए। एक इन्वायरमेंट पे है, कॉप ट्वेंटी सेवन पे आने <clears throat> है, और एक आपका, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स कॉमर्स पे है, तो उसको हम लोग और कुछ डेटा आता है और आर्टिकल आएगा तब देखेंगे। ठीक है, पहला ये जो पहला है आप, अ, रेगुलर आ भी रहा है, ठीक है, तो उसका फर्दर, अ, उसके ऊपर हम लोग और बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग पहला से स्टार्ट करते हैं। Lesson for India from the Taiwan stand off. अब ये न्यूज़ में आप देख रहे होगे, रेगुलर न्यूज़ में आ रही है ताइवान का और चाइना का जो रिलेशन अभी, अ, देखने को मिल रहा है। तो इसमें बेसिकली उसी पे है कि उससे इंडिया क्या लर्न कर सकता है, ठीक है, उसी पे ये बात हम लोग करेंगे। तो देखिए स्टार इस, इस आर्टिकल में बात होती है स्टेक होल्डर के बारे में। तो चाइना, चाइना है, ताइवान है और यूएसए है। जो अभी का जो ताइवा, ताइवान का जो क्राइसिस चल रहा है उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। चाइना अपने आप को सुपर पावर मानता है। अगर यहाँ पे वो जो क्लेम कर रहा था कि ये टेरिटरी मेरा है और इस टाइम में अगर वो नहीं फुलफिल करेगा तो उसका जो क्लेम है वो हॉलो दिखेगा। तो ये इस पे काम कर रहा है कि हम नहीं, हम ताकतवर हैं, सुपर पावर हैं, ये मेरा है तो हम ले सकते हैं। ठीक है, यूएस बोल रहा है कि अब यूएस का मा-, अपने आप को, यूएस चाह रहा है कि हम अपने आप को री स्टेबलाइज करें, रीस्टेबिलिटी लाएं, रीस्टेबलाइज स्टीडली डायमेंसिंग। जैसे बे-, अ, बेसिकली आप इसमें ये कह सकते हो कि यूएस ये चाह रहा है कि हम अपना क्रेडिबिलिटी जो कम है, चाइना इस एरिया में अपना डोमिनेंस कर रहा है, तो हम अपना क्रेडिबिलिटी यहाँ पे बढ़ाएँ, तभी तो जो मेरे को सपोर्ट कर रहा है उसके नज़र में हम ऊपर उठ सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यूएस को ये, यूएस ये चीज़ देख रहा है। ताइवान है, आ, it is about standing up to the China's bullying and making it red line clear to the China. ये अपना एकदम सीधा नहीं, हम मेरा है तो मेरा है, ये अपना स्टैंड क्लियर करके बता रहा है कि ये मेरा है, आप हमेशा डराने धमकाने से हम डरने वाले नहीं हैं। इस तरह से ये समझिए इसका अभी इस सिचुएशन ये है। तो तीन कंट्री है, तो तीन जो स्टेक होल्डर अभी फ़िलहाल जो इस क्राइसिस में देखने को मिल रहा है, तो ये तीनों का ऐसा स्टैंड है। इसमें यही बता रहा है कि जो ये स्टैंड ऑफ हुआ है इससे तीन लेसन हम लोग क्या सीख सकता है इंडिया, ठीक है ना। तो इसमें तीन में है कि अनएम्बिगुअस मैसेज देना चाहिए, कभी भी दीजिए, जैसे चा-, अभी ताइवान दिया है, एकदम क्लियर मैसेज कि मेरा है, हम आपसे डरने वाले नहीं हैं, ठीक है ना, हम अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं। ठीक, जैसे यहाँ पे समझ लीजिए कि जैसे, अ, ताइवान चाहता तो जो सेक्रेटरी आई थी वहाँ से, Nancy Pelosi, I think Nancy थी, आ, तो वो चाहता तो मना कर देता कि नहीं आप मत आइए, चाइना जो है मेरे आका जो बड़े भाई हैं वो हमको मारेंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे। ये डरा तो नहीं, उसको पता था कि ऐसा हो सकता है, फिर भी ये क्लियर रहा कि नहीं मेरा सोवरेनिटी का बात है, मेरा सोवरेनिटी मेरा बॉर्डर है, हम अपने यहाँ किसी भी तरह से दूसरे देश का बात नहीं चलना चाहिए मेरे कंट्री का पॉलिसी में, ठीक है। ये पूरा क्लियर था। वैसा वही चीज़ बोल रहा है कि अनएम्बिगुअस मैसेज देना चाहिए, ठीक है। बहुत ज़रूरी है जब सोवरेनिटी का बात आता है तो उस केस में अनएम्बिगुअस मैसेज होना ज़रूरी है, ठीक है। स्मॉल आइलैंड होते हुए ताइवान जो है ऐसा ये डिसीजन ले लिया, लेकिन इंडिया के केस में अगर आप देखो तो 1920 अभी हाल फिलहाल में जो इंडिया चाइना बॉर्डर इशू 20 से स्टार्ट हो चुका है, तो आप देख रहे हो कि पूरा क्लियर, क्लियर नहीं व्यू मिल रहा है। आप देख रहे हो तो हो रहा था कि चाइना इन्वेड किया है, अपोजिशन पार्टी बोल रहा था कि चाइना अंदर आ चुका है और जो रूलिंग पार्टी है बोले नहीं, नहीं हुआ है। फिर चार दो तीन महीना बाद आता है आपका स्टेटमेंट कि हाँ आया था थोड़ा, उसमें भी क्लियरिटी नहीं था। तो ये क्लियरिटी एम्बिगुअस नहीं होना चाहिए जब आपका सोवरेनिटी पे बात आता है, ठीक है ना। तो ये जो हाइड एंड सीक वाला जो है वो जो अगर आप चाइना के साथ करते हो तो एक तरह से कंफ्यूजिंग मैसेज जाएगा, ख़राब मैसेज बाहर जाएगा और कंफ्यूज भी करेगा आपके जो दोस्त है, आपके यहाँ भी अंदर के आदमी जो है हम लोग डोमेस्टिक सिटीजन है उसको भी, और इंटरनेशनल कम्युनिटी भी कंफ्यूज होगा। इसीलिए आप क्लियर मैसेज दीजिए कि मेरा है, ये मेरा पोजीशन है, आप इसमें नहीं आ सकते हो, या आप ऐसे आया है चाइना ये ऐसे ऐसे कर रहा है, तो क्लियर देना चाहिए। दूसरा है अपीजमेंट is bad strategy, ठीक है ना। ये बहुत अच्छा ये भी पॉइंट था कि आप ताइवान इस चीज़ को अवॉइड किया, जैसे यही अभी बता रहे थे कि अगर चाहता तो इस कन्फ्रंटेशन को अवॉइड कर सकता था, मिस्टर पॉलिसिन विजिट को रोक सकता था, लेकिन ऐसा नहीं किया और उनको बुला लिया। इसी केस में राइटर जो है कि इंडिया कहाँ कहाँ अपीजमेंट पॉलिसी अपनाई, अपनाया है, उसको एक अलग हेडिंग में हम यहाँ बात कर दी है कि चार मिस्टेक, अपीजमेंट वाला ही एक तरह से चार मिस्टेक जो इंडिया किया है वो दिखता है कि अपीजमेंट वाला। तो क्या क्या किया पहला कि भाई जब लड़ाई हो रहा था इंडिया में, बॉर्डर पे लड़ाई हो रहा था और हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे थे, जिनपिंग का विजिट 2014 का जिनपिंग का विजिट भी यहाँ पे हो रहा था, ठीक है ना। डेमचौक एंड चुमाज जो स्टैंड ऑफ हुआ था, ये दो जगह था, डोकलाम भी था एक तीसरा। तो ये सब जब हो रहा था उस समय में हम लोग मीटिंग और डायलॉग कर रहे थे, ठीक है ना। उसी के बाद आप देखते हो अभी, अभी हाल फिलहाल में पिछले साल फाइनेंस मिनिस्ट्री वहाँ का विजिट किए थे यहाँ पे इंडिया में, ठीक है। और जबकि हमारा जो बॉर्डर पे है जो इशू चल रहा है चाइना के साथ, तो इंडिया का आर्गूमेंट है कि डिप्लोमेसी जाना चाहिए, must go, go on Despite the problem on the border, ठीक है ना। अगर आपका ऐसा व्यू रहेगा तो चाइना ये चीज़ तो मान लेगा ना कि नहीं, जो इन जैसे China view such diplomacy as India acceptance despite provocative, मतलब वो बोलेगा कि नहीं ये चाइना ये तो मान लेगा अरे यार कुछ नहीं कर सकता, इस टाइप से ये कह सकते हो आप, ठीक है। तो ये पहला मिस्टेक है जो अपीजमेंट टाइप का लग रहा है। दूसरा है यूनिलेटरल, जैसे आप ये करते हो कि नहीं अगर हम इससे कुछ करेंगे तो आका नाराज़ हो जाएँगे, चाइना वाला नाराज़ हो जाएगा। जैसे इसमें एग्जांपल दिया है कि 2017 के बाद हम लोग इंडिया और ताइवान में हम लोग का डायलॉग नहीं हो पाया, यहाँ से कोई बड़ा विजिट नहीं हुआ है। कारण कि भाई सेंसिटिव है, चाइना सेंसिटाइज हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये, ये क्या कहाँ तक सही है, ठीक है ना। हम क्यों बॉदर करें भाई, ता, ताइवान और तिब्बत दोनों ही केस में जब वो इलीगल ऑक्यूपेशन लिए हुए हैं तो उस केस में हम उसका सेंसिटिविटी पे क्यों नज़र नज़र दे उसको, ठीक है ना। तो ये इस पे बात कर रहे हैं। तीसरा है कि दो हज़ार, दो हज़ार ये रेट्रोस्पेक्टिव बात चल रहा है कि जो क्वाड बना था 2000 के पास, 2000 के आसपास, लेकिन उसको क्या बात किया गया था कि मतलब उस पर यूज़ ही नहीं कर रहा था, क्योंकि अगर हम चाइना के सा, अगर साथ रहेंगे तो हम Japan, US, US, Japan, Australia और इंडिया, यही है क्वाड में। लेकिन ये वो उस समय 2000 में ये मानना था इंडिया का कि अगर हम इसके क्वाड में जाएँगे तो चाइना नाराज़ हो जाएगा एक तरह से। तो ये भी अपीजमेंट पॉलिसी है जो कि एकदम अभी गलत साबित होगा और हुआ भी। इसीलिए अब इंडिया क्या कर रहा है, अब इंडिया जो है इस पे दो तीन साल पहले से ये इस पे ज़्यादा फोकस दे रहा है, नहीं क्वाड पे जोर दे रहा है अब, ठीक है। और चौथा पॉइंट ये बता रहा है कि आप एक्नॉलेजमेंट नहीं कर रहे हो कि जो चाइना है जो हमारे अंदर में, हमारे टेरिटरी के अंदर में आ चुका है, इसको एक्नॉलेज करो कि हाँ आया है, ठीक है ना, हम लोग नहीं कर रहे हैं। तो ये सारा शो कर रहा है कि अपीजमेंट टाइप में है कि भाई वो नाराज़ हो जाएगा, उसको गलत लग जाएगा ये वो, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। क्लियर मैसेज आप दीजिए पहला। दूसरा अपीजमेंट जो है वो गलत स्ट्रेटजी है, खास करके जब आपका सोवरेनिटी का बात हो, ठीक है। अगर आप अपीजमेंट कर रहे हैं इसका मतलब आप कमज़ोर हो, ये मान सकता है चाइना, ठीक है। एक और जो तीसरा पॉइंट था इसमें फॉल फ्लॉड आर्गूमेंट का बात चल रहा है। तो एक तो बोला जाता है कि नहीं हम लोग जो हम लोग का इकोनॉमिक और ट्रेड रिलेशन जो है इंडिया चाइना का वो बहुत अच्छा चल रहा है, तो इसके कारण हम लोग जो है हम लोग एस्केलेट नहीं करा करा सकते हैं, टेंशन को ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते हैं। हम लोग को एग्जिस्टिंग को एग्जिस्ट एग्जिस्टिंग का हम लोग बात करें कि दोनों हम लोग सब साथ में रहें, ठीक है। ये राइटर का कहना है कि ये सही नहीं आर्गूमेंट है। इसको बताया कि अगर हमारा सिर्फ इकोनॉमिक रिलेशन एनफ होगा कि हम लोग चाइना का जो जो रेगुलर इंस मतलब बिजी वो कर बॉर्डर के पार आ जा रहा है या इंसर्जन कर रहा है रेगुलर, वो इकोनॉमिक्स ग्राउंड पे हम लोग नहीं छोड़ा, नहीं छोड़ सकते, उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता है, ठीक है, सिर्फ इकोनॉमिक ग्राउंड पे। अगर यही एग्जांपल इसमें बत-, बात की है कि, अ, ताइवान का तो अच्छा मतलब, अ, पार्टनर था, ताइवान और चाइना ट्रेड पार्टनर अच्छा था, लेकिन क्या चाइना छोड़ दिया क्या उसको? चाइना तो अपना अभी देखो क्या कर रहा है। दूसरा ये बोले कि और हम लोग का जो अगर इकोनॉमिक रिलेशन का बात हो भी रहा है तो हम लोग ट्रेड डिफिसिट में है, ट्रेड सरप्लस में नहीं है। जो भी फ़ायदा हो रहा है वो तो चाइना को हो रहा है। तो ये आर्गूमेंट सरासर गलत है। अगर आर्गूमेंट पे आप बोल रहे हो कि नहीं हम लोग को एग्जिस्टेंस का बात करें सोवरेनिटी को दाव पे लगा के, ठीक है, तो ये मेजर जो था इसमें यही था। ये पॉइंट सिर्फ अच्छा है कि, अ, हम लोग को लेसन जो ल-, अ, लर्न करना चाहिए, ठीक है। अगला हमारा जो आर्टिकल है वो है, अ, ए फ्रेश अपॉर्चुनिटी, ठीक है ना। ये डेटा प्रोटेक्शन, अ, लॉ पे है, अभी, अ, इस पे बात हो रहा था। आपको थोड़ा सा इस पे, अ, थोड़ा आपको पता होगा कि 2017 में राइट टू प्राइवेसी जजमेंट आया था पुट्टास्वामी का, उसके बाद से राइट टू प्राइवेसी का बात चलने लगा बहुत ज़्यादा। उसी समय में हम लोग, अ, ये बी एन श्री कृष्णन कमेटी बना और एक बिल, अ, एक ड्राफ्ट तैयार किया गया, ठीक है ना, दो, 2018 में, जो कि एक तरह से डेटा प्रोटेक्शन के लिए और प्राइवेसी वाला जो था उसके लिए बात बनाया गया था। ये बिल जब बना वो फिर गया JPC, joint, committee of parliament के पास गया वही ड्राफ्ट। फिर वो ड्राफ्ट फर्दर उसमें कुछ बदलाव उदलाव करके फिर वो लास्टली बनता है आपका पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019, ठीक है। और इसी बिल को अभी गवर्नमेंट विड्रॉ कर लिया है वेडनेसडे को, मतलब आज आपका, अ, सैटरडे है तो आप, अ, 6 अगस्त है तो 2-3 दिन पहले का बात है, ठीक है, इसको विड्रॉ कर लिया है गवर्नमेंट। अब इस विड्रॉवल का जो रीज़न बता रहा है ये बोल, बोल रहा है कि देखिए अभी जो है हम इसको हटाकर और एक हम कॉम्प्रिहेंसिव लीगल फ्रेमवर्क लाने, लाएँगे, ठीक है ना। तो एक तो ये बात बोला, उसके बाद बोला कि जो प्रा-, राइट, प्रिंसिपल ऑफ प्राइवेसी है जो आपका पुट्टास्वामी जजमेंट में आया था, उसके सिंक में हम लोग अगला जो बिल लाएँगे उसको, उसको नज़र रखते हुए हम लोग अगला बिल बनाएँगे, ठीक है ना। और उसके बाद ज्वाइंट कमेटी पा-, ऑफ पार्लियामेंट जो कुछ कुछ रिकमेंडेशन दिया था उसको भी हम लोग कंसीडर करेंगे आने वाले बिल में, ठीक है। तो ये तीन, अ, आर्गुमेंट है, रीजन दिया गया क्यों हम लोग हटा रहे हैं और क्या करने वाले हैं आगे, ठीक है। इसमें फर्दर, अ, बात जो राइटर बात कर रहे थे कि इस ये दोनों ही बिल, जैसे ये वाला बिल है और ये वाला, ये दोनों को ही क्रिटिसाइज़ किया था सोशल, अ, अ, मतलब सिविल सोसाइटी वाला। इसमें कुछ कुछ गलती था, फ्लॉ था, जो जिससे उसको क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा। तो क्रिटिसिज्म में अगर आप बात करोगे तो क्रिटिसिज्म में जैसे कि, अ, एक तो है कि जो बायस था, है ना, डेटा कलेक्टिंग एंटिटी जो है, जो गवर्नमेंट वाला है, गवर्नमेंट कभी भी कर सकती है, ठीक है, और पब्लिक ऑर्डर के को बेसिस मांग के, पब्लिक ऑर्डर सही नहीं रहा उस समय में डेटा को किसी तरह से यूटिलाइज गवर्नमेंट कर सकती है, डाटा कलेक्टिंग जो, अ, अ, एजेंसी है गवर्नमेंट की वो कर सकती है।
तो वहाँ पे ये बात कर रहा है कि प-, भाई पब्लिक ऑर्डर क्यों रखे हो आप, सिक्योरिटी ऑफ स्टेट अगर रहे तो बात समझ में आता है, पब्लिक ऑर्डर तो कुछ भी हो सकता है, मतलब आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट हो तो पब्लिक ऑर्डर ख़राब हो गया, ऐसा नहीं, पब्लिक ऑर्डर नहीं, यहाँ सिक्योरिटी ऑफ स्टेट लेना चाहिए था। और भी इसमें बहुत सारा है कि भाई आप इसमें जो ग्लोबल में, ग्लोबल जो डाटा प्राइवेसी जो है वो, अ, जो यूज़र है उसका कंसेंट को ज़्यादा मा-, अ, ज़्यादा महत्व दिया है, जबकि इंडिया में महत्व तो दिया है लेकिन उसी साइड में ले भी लिया है, ठीक है ना। उसमें बहुत सारा फ्लॉ भी हो गया है कि भाई आप अ-, अगर आपका कंसेंट कब कब नहीं लिया जा सकता, ऐसा भी प्रोविज़न है, बहुत जगह पे आपका कंसेंट ले, लेने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा और इसमें अगर आप देखो, इसमें दो तीन करके लिखा हुआ है, एक यहाँ देखिए ओवर, ओवर एम्फेसाइजिंग, ये वाला पॉइंट वन है, over emphasising the national security angle. दूसरा है आपका the draft, the, the draft, इसमें, अ, अगला जो पॉइंट है हमारा, अ, सेकेंड है the selection of the chairperson. हाँ, चे-, जो आपका डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी का जो चेयरपर्सन होगा उसका सिलेक्शन कैसे होगा वो उस पर भी क्रिटिसाइज़ किया गया है, ठीक है ना। जो डा-, अ, श्री कृष्णन कमेटी जो बन, जो दिया था उससे ये डाइवर्स अलग है, ठीक है ना, उसके, उसके लाइन पे नहीं बनाया गया है। तीसरा है जुडिशियल ओवरसाइट जो है वो दो, 2018 में जुडिशियल ओवरसाइट को, अ, इन सिलेक्शन प्रोसेस ऑफ, अ, जो आपका, अ, डेटा, अ, प्रोटेक्शन अथॉरिटी का जब सिलेक्शन होगा तो जुडिशियल ओवरसाइट होना चाहिए था, लेकिन ये चीज़ इसमें 2019 वाले में नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। अगला इसमें, अ, वही बोला कि, अ, अ, 2018 में ये बात किया गया था कि अगर आप डे-, अगर, अ, जो अगर कोई इंस्टी-, इंस्टीट्यूशन जो है, स्टेट का इंस्टीट्यूशन अगर चाहता है कि कोई इन्फॉर्मेशन ले ले जो हम, अ, किसी, अ, यूज़र का, तो वो उसी केस में ले सकता है जब सिक्योरिटी ऑफ स्टेट, अ, का बात आता है, ठीक है ना, और बाकी में नहीं। लेकिन आप जब इधर वाला देखे हो तो क्या बात हुआ, 2019 में सिक्योरिटी ऑफ स्टेट हटाकर ऑर्डर, पब्लिक ऑर्डर कर दिया, ठीक है। और अगला है, अ, अ, it also call for law to provide for parliamentary oversight and judicial approval of non consensual access to the, ठीक है। तो एक तो ये भी बात किया, वही जो अभी हम बात बोले नॉन कंसेशनल वाला जो बात है, अ, बिना कंसेंस का अगर आप डाटा ले रहे हो तो कब ले सकते हो, तो वही, वही वाला बात इसको आगे किया, तो पांचवा नहीं चौथा में ही पॉइंट आप कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा और इसमें कुछ नहीं बात किया, जैसे कि, अ, एम्प्लॉय, एम्प्लॉइज़ का जो डेटा है वो जो, ये जो एम्प्लॉयर दे रहा है, जैसे कोई और कंपनी में एम्प्लॉइज़ का डेटा कलेक्ट किया तो उसको अपने हिसाब से यूज कर सकता है, अभी वाले में ऐसा है, तो वो भी, अ, अ, मतलब आपका राइट टू प्राइवेसी वाला का अगेंस्ट जाता है। और भी बहुत सारा है, हम लोग क्रिटिसिज्म नहीं पढ़ रहे, अ, फुल्ली फोकस्ड है इस आर्टिकल पे। बहुत सारा क्रिटिसिज्म है। अगर सिर्फ अगर डेटा प्रोटेक्शन एक्ट करा था, दो, बिल करा था 2019 का, तो हम लोग उस पर देखते हैं, उसमें और भी बहुत सारा क्रिटिसाइज, क्रिटिसिज्म मिला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे इतना है क्रिटिसाइज, तीन चार पाँच, चार या पाँच क्रिटिसिज्म है, उसको आप ध्यान में रखिएगा। इसके बाद अभी जो बोल रहे हैं कि राइटर बोल रहा है कि ये अनक्लियर है कि ये जो हटाया है तो अब जो लाने वाला है तो इसमें क्या क्या, क्या 19 वाला जो ड्राफ्ट था उसको भी कंसीडर करेगा क्या गवर्नमेंट, ठीक है। यहाँ तो आपको पता है कि गवर्नमेंट बोल दिया है कि हम पुट्टास्वामी ये राइट प्रिंसिपल इसको यूज़ करेंगे और जेपीसी को यूज़ करेंगे, तो 2018 के बारे में ये कुछ भी नहीं बात करता है, ठीक है। क्यों? और ये राइटर ये बोलते हैं कि ये दोनों ही जो, जो ये दो है, ये जेपीसी और जो बिल, बिल उन्नीस, पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल जो दो उन्नीस, दोनों को ही क्रिटिसिज्म मिला है, जबकि ये इसको एक्सेप्टेंस ज़्यादा है क्योंकि ये बनाया ही गया था बहुत ज़्यादा कंसल्टेशन के बाद 2018 वाला जो है, ठीक है। तो यही राइटर ये बोल रहे हैं कि ये अच्छा होगा कि अगर जो 2018 का जो कृष्णन कमेटी का जो रिकमेंडेशन था उसको एक्सेप्टेंस देते और उसके लाइन पे अगर बनाते, और इसके अलावा जो ग्लोबली जो नॉर्म्स यूज हो रहा है उसको भी आप इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। तो ये रहा इसमें, हम लोग अगले पे चलते हैं।